जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपनी यूट्यूब चैनल freeknowledge1998 पर। साथियों, आज मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ-, आया हूं और आपको मैं एक बात बता दूं साथियों कि ये क्वेश्चन जो है कि आपको बार-बार इंडियन आर्मी के पेपर में पूछा गया है। ठीक है, मैंने पिछले पेपरों में भी देखा हूँ, बहुत से पेपर में देखा हूँ, चाहे वो जीडी हो, क्लर्क को, क्लर्क हो, ट्रेडमैन हो या एनए हो, इन सभी के पेपर में साथियों ये क्वेश्चन बार-बार रिपीट किया गया है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और इसको आप ज़रूर से ज़रूर याद कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन आपके प्रकार, आपके पास कुछ इस प्रकार है, एक अश्वशक्ति बराबर होता है। ठीक है, आपके पास ऑप्शन दिए हुए हैं। नंबर पहले पर है 740 वॉट, 46 वॉट, 780 वॉट और 786 वॉट। तो साथियों एक अश्वशक्ति बराबर होता है 746 वॉट। ठीक है, तो इसका आप, इसका आप कौन सा राइट, राइट ऑप्शन हो जाएगा नंबर दूसरा 746 वॉट। तो ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया है, ये जीडी के पेपर में पूछा गया था। मैं आपको पेपर ही बता दूंगा कौन से पेपर में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, जल का घनत्व अधिकतम तथा अद-, आयतन न्यूनतम होता है। ये क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है साथियों। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए हुए हैं 3 डिग्री सेंटीग्रेड पर, 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर, 6 डिग्री पर और 5 डिग्री पर। तो साथियों जल का घनत्व अधिकतम तथा न्यूनतम किसमें होता है, 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर। ये क्वेश्चन भी पूछा गया था, ये क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा गया था साथियों क्लर्क के पेपर में। ठीक है, क्लर्क में आया था ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको है कि लाइसोसोम की खोज किसने की थी। ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आपको आगामी परीक्षा में भी देखने को मिल सकता है। लाइसोसोम की खोज किसने की थी, आपको ऑप्शन दिए हुए हैं डी डुबे ने, क्रिश्चियन डी डुबे, आइंस्टीन ने, लेमार्क ने और लिमोजिन ने। तो साथियों इसका जो आंसर होने वाला है, साथियों इसका आंसर जो होने वाला है वो रहेगा आपका क्रिश्चियन डी डुबे ने। ठीक है, लाइसोसोम की खोज क्रिश्चियन डी डुबे ने की थी। और एक बात मैं आपको बता दूं साथियों, कभी-कभी इसका वर्ष भी पूछ लिया जाता है, तो इसका वर्ष कितना रहेगा, 1955 में लाइसोसोम की खोज क्रिश्चियन डी डुबे ने की थी। तो आप इसका थोड़ा सा वर्ष भी याद रख लीजिएगा, क्योंकि कभी-कभी वर्ष भी पूछ लिया जाता है। वैसे बहुत ही कम कंडीशनों में वर्ष पूछा जाता है, नहीं तो ओनली खोजकर्ता के नाम पूछा जाता है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो रहने वाला है वो है प्रोटीन की फैक्ट्री कहलाती है। ये क्वेश्चन साथियों, ये अभी मैंने उसमें रेली भर्ती में नहीं देखा ये क्वेश्चन अभी तक, पर अभी मैंने ईएमसी सेंटर को जो है उसमें देखा हूँ। ठीक है, सेंटरों की जो भर्ती होती है उस सेंटर में ये क्वेश्चन 3 बार रिपीट हुआ है। तो क्वेश्चन फिर से आप पढ़ लीजिएगा, प्रोटीन की फैक्ट्री कहलाती है। आपको ऑप्शन दिए हुए हैं राइबोसोम को, लाइसोसोम को, माइटोकॉन्ड्रिया को और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों प्रोटीन की फैक्ट्री जो है वो उस किसको कहते हैं, उस वो इसको कहते हैं राइबोसोम को, ठीक है, राइबोसोम। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा साथियों, राइबोसोम। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा, इसका ऑप्शन सही होगा नंबर पहला राइबोसोम। ये क्वेश्चन भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसको आप ज़रूर से ज़रूर याद कर लीजिएगा। मैंने ये छः क्वेश्चन लेकर आया हूँ, ये छः क्वेश्चन आप ज़रूर से ज़रूर याद कर लीजिएगा, आपको एक न एक क्वेश्चन ज़रूर परीक्षा में देखने को मिलने वाला है, अभी जिनके एग्जाम रह गए हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी वेरी इंपॉर्टेंट है, प्रोटीन का संश्लेषण होता है। साथियों प्रोटीन का संश्लेषण होता है, आपके पास ऑप्शन दिए हुए हैं, राइबोसोम को, लाइसोसोम को, माइटोकॉन्ड्रिया को, इनमें से कोई नहीं। तो साथियों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य ये हो गया कोशिका द्रव्य, इसके अंदर दोस्तों अंतःप्रादबी, जालिका, केंद्रक, कला, केंद्रक द्रव्य और राइबोसोम पाए जाते हैं, ठीक है। इनके अंदर इतने चीज़ें पाई जाती है और ये जो राइबोसोम होते हैं वही प्रोटीन का संश्लेषण करते हैं, ठीक है साथियों। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, राइबोसोम। राइबोसोम के ही द्वारा प्रोटीन संश्लेषण का कार्य किया जाता है। तो इसका आपका जो आंसर हो जाएगा नंबर पहले नंबर का आंसर सही होगा राइबोसोम। छठवें नंबर का क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है साथियों, मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपके पास ऑप्शन दिए हुए हैं, सबसे पहले क्वेश्चन आप पढ़ लीजिएगा, डीएनए की खोज किसने की थी, ठीक है, डीएनए की खोज किसने की थी, आपको ऑप्शन दिए हुए हैं वाटसन एवं क्रिक ने, वाटसन एवं डी डुबे ने, डी डुबे एवं क्रिक ने, और इनमें से कोई नहीं, ठीक है साथियों। सबसे पहले तो मैं आपको एक जानकारी दे दूं कि पहले डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है। डीएनए का फुल फॉर्म होता है D oxy, D oxy ribose, D oxy ribose nucleic अम्ल, ठीक है, न्यूक्लिक अम्ल, इसका फुल फॉर्म ये होता है। ये कभी पूछेगा नहीं, पर आप याद रख लीजिएगा कि डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है, डी राइबोज न्यूक्लिक अम्ल। तो साथियों इसकी जो खोज हुई थी वो हुई थी अठारह सौ उनहत्तर में, ठीक है, अठारह सौ उनहत्तर में हुई थी। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले एक इम्पोर्टेंट चीज़ मैं बता दूं साथियों, आप बहुत सी जगह पर वाटसन और क्रिक का ही नाम सुनते हो कि डीएनए की खोज किसने की थी। सर्वप्रथम मैं आपको बता दूं डीएनए की खोज की थी वो की थी जोहान, जोहान फेडरिक, जोहान फेडरिक ने की थी, ठीक है। जोहान फेडरिक ने सबसे पहले इसकी खोज की थी। साथियों समझता सब लोग समझते हैं कि डीएनए की खोज वाटसन और क्रिक ने की थी। वाटसन और क्रिक को इनके काम के लिए इनको नोबेल पुरस्कार मिला गया, रसायन के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था, वो मिला था उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है। इसलिए आप लोग सभी वाटसन और क्रिक को ही मानते हैं कि डीएनए की खोज वाटसन और क्रिक ने की थी। तो वो ऑप्शन आपका यही सही रहेगा, वाटसन एवं क्रिक। अदरवाइज यदि जोहान फेडरिक ऑप्शन आता तो आप उसको लगाइए, क्योंकि डीएनए की खोज जोहान फेडरिक ने की थी, इनको ओनली डीएनए में इन्होंने काम किए थे, तो रसायन के क्षेत्र में इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था। एक और क्वेश्चन बनता है, डीएनए का नामकरण का श्रेय किसे जाता है? तो डीएनए का नामकरण का श्रेय वो जाता है एल्बर्ट, एल्बर्ट कोशेल को जाता है, ठीक है, कोशेल को जाता है। तो ये क्वेश्चन इसका डीएनए के ऊपर से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे ये। तो इसका जो ऑप्शन जाने वाला है वो वाटसन एवं क्रिक का आंसर है, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? वाटसन एवं क्रिक इसका आंसर रहने वाला है। साथियों आप हमको कमेंट बॉक्स पर बताइएगा कि आरएनए, मैं इसको अच्छे से लिख देता हूँ साथियों, आप हमको कमेंट बॉक्स पर बताइएगा कि आरएनए की खोज किसने की थी, आरएनए की खोज किसने की, इसका आंसर हमको कमेंट करिएगा, ठीक है, कमेंट करिएगा और हमको बताइएगा कि आरएनए की खोज किसने की थी। तो साथियों आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, तो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ ही ये छः क्वेश्चनों को जरूर से जरूर याद कर लेना, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको परीक्षा में देखने को मिल सकते हैं। और साथियों नेक्स्ट मैं जल्द ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन लेकर आऊँगा आपकी परीक्षा की तैयारी के लिए, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।